नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे merdeka cup के बारे में। जी हाँ गाइस, आज होने वाला है इंडिया वर्सेस मलेशिया का मुकाबला, हम सबको पता है, लेकिन इंडियन टीम के कैंप से एक यहाँ पे और एक बुरी खबर आ रही है। जी हाँ गाइस, यहाँ पे Sunil Chhetri एंड यहाँ पे अनिरुद्ध थापा, इनको भी अब यहाँ पे निकल है, इंजरी है। जी हाँ गाइस, ये न्यूज निकल के आ रही है और उन दोनों का खेलना भी अब डाउटफुल हो चुका है। ऑलरेडी हमको पता है कि कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वहां पे igor stimac साहब ने क्लियरली बोला था कि चार प्लेयर हमारे डाउटफुल है आज के मैच के लिए। वो थे यहाँ पे Anwar Ali, Manvir Singh, Brandon Fernandes and Subhasish Bose. And उसमें से मोस्ट लाइकली अनवर अली का तो अभी भी ये बताई जा रहा है कि उसको तो पूरा अगर हम फाइनल भी खेलते हैं तो तजाकिस्तान के सामने भी ना खिलवाया जाए। एंड Sunil Chhetri एंड थापा का भी अब डाउटफुल बताया जा रहा है। जो फाइनल डिसीजन है वो आज मॉर्निंग में लिया जाने वाला है, जबकि यानी कि जब मैच है उसी दिन लिया जाने वाला था कि कैसे प्लेयर की फीलिंग है। क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ जो igor stimac ने कल यहाँ पे क्लियरली क्या बोलते हैं मेंशन कर दी थी कि merdeka cup हिस्टोरिकल टूर्नामेंट है, हमारे पास ग्रेट अपॉर्चुनिटी है जीतने की, वो सारी चीज़ें एक साइड, लेकिन जो हमारा फोकस है वो है यहाँ पे वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स। और हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि जो हमारे मेन प्लेयर है उनको हम कैसे भी थोड़ी सी भी रिस्क लेके हम उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं कि जो अपकमिंग जो टूर्नामेंट है जिसकी वैल्यू हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा है एंड हमारे indian football के फ्यूचर के हिसाब से भी जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, उनमें हम नहीं चाहेंगे कि हमारा कोई भी क्रूशियल प्लेयर मिस करे। एंड एक I think मेरे हिसाब से सही है, चाहे merdeka cup हमारे पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी जरूर है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप अपने जो क्रूशियल प्लेयर है उनको यहाँ पे रिस्क पे डालो और अगर कहीं ना कहीं अगर खुदा ना खास्ता अगर वो यहाँ पे कुछ सीरियस इंजरी हो जाए और मिस करेंगे आगे आने वाले टूर्नामेंट तो काफ़ी ज़्यादा फिर हमें क्या बोलते हैं कि आगे जाके फिर पछतावा होगा। तो उससे अच्छा है कि आप यहाँ पे थोड़ा सा प्रिकॉशनरी मेजर लेके, क्योंकि आपके पास रिप्लेसमेंट है। देखिए अनवर अली का रिप्लेसमेंट यहाँ पे बताया जा रहा है कि मेहताब सिंह खेलेंगे। मेहताब सिंह ऑलरेडी टीम के साथ काफी लंबे टाइम से है, खेल चुके हैं, सो उतनी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। मिडफील्ड में अगर हम बात करेंगे थापा नहीं है तो आप वहाँ पे रोहित कुमार एंड सुरेश वांगजाम के साथ जा सकते हो, जिन्होंने साथ में बेंगलुरु एफसी में भी खेलते आए हैं एंड इंडियन टीम में भी खेले हुए हैं। नो डाउट थोड़ा थोड़ा सा दोनों का फॉर्म कंसर्न है, लेकिन I think उन दोनों के लिए भी एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है कि अपने आप को प्रूव करने के लिए। अगर उसके बाद फ्रंट लाइन की बात करें तो सुनील सर स्टार्ट नहीं कर रहे, तो वहां पे निकल के आ रहा है कि लिस्टन कोलासो मे भी उसके साथ उसके क्या बोलते कि उसके जगह पे स्टार्ट करेंगे एंड नोरेम महेश, लिस्टन कोलासो एंड चांगते हमारे फ्रंट थ्री हो सकते हैं। सो I think उतनी ज़्यादा दिक्कत आनी नहीं चाहिए। एंड I think जो ये सारे प्लेयर्स है उसमें से मेरे को लगता है कि एक अनवर अली ही लगता है मेरे को कि जो जिसको यहाँ पे नहीं खिलाया जाए, बाकी प्लेयर को शायद यहाँ पे एज ए सेकंड हाफ में एज ए सब्स्टिट्यूशन लेके भी आया जाए। सो I think अगर ये छः के छः प्लेयर अगर आप आज के मैच के स्टार्टिंग इलेवन में नहीं आते तो इंडिया की लाइनअप कुछ इस तरह से दिख सकती है। निखिल पुजारी का I think right back पे खेलना यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट बताया जा रहा है। मल्टीपल रिपोर्ट आ रही है, कहीं पे सुनील सर स्टार्ट कर रहे हैं, कहीं पे नहीं कर रहे हैं। तो I think final जो डिसीजन है वो आज तो हमें जब यहाँ पे igor stimac साहब स्टार्टिंग इलेवन रिलीज करेंगे तभी पता चलेगा। लेकिन I think मेरे हिसाब से रिस्क बिल्कुल नहीं लेना चाहिए I think किसी भी प्लेयर के साथ, क्योंकि ये सारे प्लेयर ऐसे हैं कि जो आपका Asian cup and world cup qualifiers के मेन प्लेयर है। सो I think बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहिए। Let me know guys आपका क्या पूरा क्या बोलते हैं थॉट है इस, इस पूरे सिनारियो के बारे में कि कौन कौन से प्लेयरों के साथ आप जाना चाहेंगे एंड प्रिडिक्शन भी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा। उसके बाद बात करते हैं भाई क्या इंडिया यहाँ पे साफ लीव कर रहा है। जी हाँ गाइस, क्योंकि यहाँ पे कल जो हमारे सेक्रेटरी जनरल है साजी प्रभाकरन, उन्होंने एक यहाँ पे सोशल मीडिया पे रिप्लाई दिया एंड वहाँ से काफ़ी सारे फैंस को ये लग रहा है कि इंडिया साफ लीव कर रहा है। लेकिन जो पूरा सिनारियो है वो ऐसा है क्योंकि किर्गिस्तान ने यहाँ पे जो आसियान फुटबॉल फेडरेशन है उसके साथ यहाँ यहाँ पे एमओयू साइन किया है एंड फ्यूचर के जो आसियान के जो आसियान फुटबॉल फेडरेशन की जो चैंपियनशिप होती है aiff उसमें और उन सब में पार्टिसिपेट करने के लिए एज ए इनवाइटी किर्गिस्तान यहाँ पे एग्री हो चुका है। सो यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों ने इसके बाद सोशल मीडिया में पूछा था, लेकिन देखिए इंडिया साफ लीव नहीं करेगा, लेकिन जिस तरह से किर्गिस्तान की डील हुई है ऐसे इंडिया डील कर सकती है। इसके जो पिछले वाला रिजीम था उन्होंने यहाँ पे जैसे काफा के साथ डील की थी कि भाई हम आपके टूर्नामेंट में आपके जो यूथ टूर्नामेंट है या फिर आपके सीनियर लेवल के टूर्नामेंट है उसमें हम ऐसे क्या बोलते हैं इन्वाइट ही आ सकते हैं। एंड जैसे अभी साफ में आप देखिए कि कुवैत आया था, लेबनान आया था, वैसे इंडिया भी दूसरे यहाँ पे जो कॉन्फेडरेशन है या फिर जो रीजनल फेडरेशन है उसमें एज ए इनवाइट ही जा सकता है, साफ लीव नहीं करेगा क्योंकि India is the you can say कि main team in the SAFF और main country in the SAFF की जिसके अराउंड ही बाकी कंट्री चलती है। सो साफ लीव नहीं कर रहे हम गाइस, ये एक, एक यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ। इंडिया भी सिमिलर सी चीज़ ही देख रहा है कि जहाँ पे वो एज ए इनवाइटी बाकी कंट्रीज के यूथ टूर्नामेंट्स या फिर जो सीनियर लेवल के टूर्नामेंट्स होते हैं उसमें पार्टिसिपेट करें। जैसे वाफ की लास्ट ईयर न्यूज़ आई थी लेकिन वाफ का वो टूर्नामेंट कैंसिल हो गया था। सो इस तरह के टूर्नामेंट में वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो this is regarding कि इंडिया साफ लीव कर रहा है कि नहीं कर रहा, और इसके रिगार्डिंग जो यहाँ पे सोशल मीडिया पे एक न्यूज़ चल रही थी उसके बारे में। उसके बाद बात करते हैं गाइस I league की एक नई टीम के बारे में। जी हाँ गाइस, I league की एक और नई टीम आने की तैयारी स्टार्ट हो चुकी है इस सीजन नहीं गाइस, नेक्स्ट सीजन। जी हाँ गाइस, वेल्स एफसी जो कि वेल्स यूनिवर्सिटी तमिलनाडु में चेन्नई में जो है वहाँ की एक फेमस यूनिवर्सिटी है, बड़ी यूनिवर्सिटी है, उन्होंने यहाँ पे प्लान कर लिया है कि यहाँ पे नेक्स्ट सीजन वो यहाँ पे कोई एक लालिगा क्लब के साथ, जी हाँ गाइस लालिगा क्लब के साथ पार्टनरशिप करके, जैसे इंटर काशी ने एटलेटिको मैड्रिड के साथ किया है वैसे ही वेल्स एफसी ऑलरेडी यहाँ पे वेल्स यूनिवर्सिटी की एक टीम है वेल्स एफसी जो ऑलरेडी यहाँ पे रिलायंस के जो यूथ डेवलपमेंट एंड जो सारी लीग्स होती है यूथ लीग्स उसमें उनकी टीम पार्टिसिपेट करती है, तो उनके पास ऑलरेडी टीम बनी बनाई है एंड वो एक लालिगा क्लब के साथ पार्टनरशिप करके यहाँ पे नेक्स्ट सीजन I league में आना चाहते हैं। जी हाँ गाइस, ये उनका प्लान है एंड ये उनके जो सीईओ है एंड जो यहाँ पे वेल्स यूनिवर्सिटी के चांसलर है उन्होंने यहाँ पे बताया है तीन नवंबर को यहाँ पे ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगा कि कौन सा लालिगा क्लब उनके साथ पार्टनरशिप कर रहा है। So that's a great news, I think that's a क्या बोलते कि एक बड़ा मेरे हिसाब से खबर आ रही है कि हम यहाँ पे जो बाकी सारे जो इन्वेस्टर है, क्योंकि ऐसे इन्वेस्टर हमें चाहिए कि जो एक स्टेबल इन्वेस्टर हो, एक ऐसा सिर्फ आप अब देखिए फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं चाहिए, हमें टेक्निकल सपोर्ट की भी जरूरत है, क्योंकि इंडिया में इतना ज़्यादा लोगों को इस तरह के क्लब रन करने का किस तरह से आपको आगे बढ़ना है वो ज़्यादा आइडिया नहीं है। तो जो इसके लिए क्या बोलते हैं कि एक एक्सपर्ट्स है वो आपको बेटर मतलब स्पेन से नहीं मिल सकते। And that sense I think La Liga club के साथ पार्टनरशिप करना I think काफ़ी एक अच्छा मूव है मेरे हिसाब से। एंड देखते हैं कि डायरेक्ट एंट्री के थ्रू कल नेक्स्ट सीजन हमें I league में कितनी टीमें देखने को मिल सकती है। एंड I think Tamil Nadu से एक और टीम आना I think वो काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि चेन्नई सिटी के जाने के बाद I think Chennai FC एक ही टीम बची है। एंड तमिलनाडु में भी फुटबॉल का क्रेज है गाइस, लेकिन वहाँ की जो लोकल स्टेट एफ की जो सारी दिक्कतें चल रही है उसके चलते यहाँ पे उतना ज़्यादा फुटबॉल वहाँ पे।
जो पेस पे डेवलप होना चाहिए, जिस तरह से कर्नाटका में हो रहा है उसी पेस से तमिलनाडु में भी हो सकता है, लेकिन वहाँ की लोकल पॉलिटिकल रीजन की वजह से स्टेट एफए की वो नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे कोई ऐसा प्राइवेट प्लेयर अगर आके इन्वेस्ट करता है तो that's a great news for the क्या बोलते हैं कि तमिलनाडु पीपल्स एंड जो भी फैंस वहाँ के हैं उनके लिए, एंड ओवरऑल indian football के लिए भी बढ़िया बात है। उसके बाद बात करते हैं भाई गाइस यहाँ पे akash mishra के बारे में। तो akash mishra ने भाई अपनी यंग एज पे ही एक भाई बेहतरीन काम कर दिया है एंड वो है यहाँ पे भाई टेक्नो, यहाँ पे लखनऊ जो क्लब है जो कि यूपी का सबसे पहला प्रोफेशनल क्लब था, उनमें भाई वो यहाँ पे को ओनर बन चुके हैं एंड दोनों साथ में मिलके यूपी में भाई यहाँ पे लोकल लेवल पे एकेडमीज खोलेंगे डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में एंड जो यंग टैलेंट्स है उसको स्काउट करेंगे, उसको अपॉर्चुनिटी देंगे, प्लेटफॉर्म देंगे। तो that's a great partnership I would say कि एक यहाँ पे आप जो आप जहाँ से आप आए हो, क्योंकि I think Akash Mishra is UP का जो सबसे मतलब आई थिंक अब से अभी तक का सबसे बड़ा टैलेंट है in terms of the football wise and अपने ग्रास रूट को भूल, ना भूलना वही सबसे मेन चीज़ होती है। आप अब एक सक्सेस हासिल कर लेते हो एंड जो उनका पूरा प्लान है टेक्नो लखनऊ का, जिनकी टेक्नो स्वदेश करके हिमाचल में भी टीम है एंड uh, उनका जो मेन फोकस है वो है यहाँ पे यूपी में जो local talents, grass root development, grass root coaches को डेवलप करना, वो सारी चीज़ें हैं। And I think that's that's the right way, क्योंकि हमें ज़्यादा ज़रूरत, हम सबको पता है कि हमारी जो youth setups and grass root है वहीं पे है। सो आई थिंक एक akash mishra जैसा नाम जुड़ने से आई थिंक एक काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा मुँह बना है। एंड यूपी जैसे स्टेट में हम सबको पता है कि there is a lot of क्या बोलते हैं यंग चिल्ड्रंस वो are interested to play in the football and inter Kashi भी अब आ चुका है। तो धीरे धीरे आप देखिए जो बड़े स्टेट्स पे है वहाँ पे भी हमें इस तरह के प्रोफेशनल क्लब्स, इस तरह के प्रोफेशनल प्लेयर्स, यहाँ पे मैनेजमेंट के बंदे, वो सारे भी अब फोकस कर रहे हैं। So that's a great news for Indian football. And last में बात करते हैं गाइस वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स का जो राउंड वन है वो यहाँ पे उसका कल पहला लेग का मैच था, जिसमें भाई हमारे ग्रुप के लिए जो राउंड टू में आने वाली उसमें आ, क्या बोलते हैं अफगानिस्तान वर्सेस मंगोलिया का मैच था, जहाँ पे अफगानिस्तान वन नील वन नील से जीत गई है। तो यानी कि जो चांसेस है अफगानिस्तान के वो हमें मिलने के ज़्यादा है। नो डाउट सेकंड लेग अभी भी बाकी है, वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वन नील की लीड है, लेकिन I think most probably Afghanistan ही इंडिया को यहाँ पे फेस फेस करना पड़ेगा इन दी क्या बोलते हैं कि राउंड टू। उसके अलावा पाकिस्तान ने भाई हमारे जो स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन है उन्होंने भाई यहाँ पे पहला ही मैच पाकिस्तान के लिए एज ए हेड कोच भाई कंबोडिया के सामने ड्रॉ खिलवा दिया है। नेपाल ने अपना मैच ड्रॉ खेला है, बांग्लादेश मालदीव का मैच ड्रॉ रहा है, सो भूटान अपना मैच हार गई है। सो साफ कंट्रीज यहाँ पे क्या बोलते हैं कि कुछ किसी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, किसी ने थोड़ा सा यहाँ पे डिसअपॉइंट भी किया है। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news and I hope कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।